बिक्रम सम्मद 2017 शाल कोरोना महमारी रण लोगडाउन का कारण अर्थ तंत्र समेत नराम्रु संग थला परेव। कोवीट का कारण सिर्जित समस्य बाट लाखवु श्रमिक मस्दूरले रोजगारी गुमाओदा गरिवीर वेरोजगारी को दर उच्चरुकमा बढेव। साना मजोला उध्योग ब्यापार परेटन ओटल स्वेचिक सस्तारु लाम समय कोरोना बाट प्रभावीद बने एक्रिपाउल्ट। बिक्रम सम्मद 2017 मा कोवीट रोगडाउन बाट थब 15 लाख विक्ति बिरोजगार वरे। रस्ट्रिय योजना आयोक का अनुसार कोवीट को महामारी र लोगडाउन बाट थब 12 लाख मारिस गरिवी को रेखा मुनी धके लिएक चन। गरिवी को रेखा मुनी दर 18 दसमलव 7 बाट बढ़ेर 22 दसमलव 7 प्रतिशत मा पुगने अनुमान गरिएकुषा। कोवीट बाट च्यात्तर लाख मारिस को रोजगारी संकट मा परेव। लाम समय बंद भायका उद्योग धन्दा संचालन हुन सकेनन। कोरोना का कारण 2017 साल मा प्रभावीत बनेका च्यत्रा। परियेटन होटेल एर्लाइन्स स्वैचिक सस्ता हरू परियेटन च्यत्रमा करिब सत्तरी अर्वको नोकसानी। तारे तथा ठुला होटेल हरू बंद हुदा मासिक एक अर्व अस्सी करूण नोकसानी। जार्वजनेक यातायत लामो तथा छोटो दुरीको यातायत सेवाहरू प्रभावीत। यातायत च्यत्रमा 13 दस्मलाव 32 प्रतिशत को नोकसानी। घरेलू तथा साना उद्योगरू 40 प्रतिशत भंदा बड़ी नोकसानी। चाना मजहुला उद्योग 83 प्रतिशत बंदा। साथ प्रतिशत को आर्थिक व्रिद्धी हुने अनुमान गरेको थियो। कोवीट वर लॉकडाउन को कारण कृशी छेत्र निकई प्रभावीत बने। कृशा करूले बजार अभाव का कारण तरकारी फलफुल दूद अंडा शड़कमा फैक्नी अवस्ता बने। खाड़ी मलीशिया लगायत का देशरों मा कामगरन गएका नेपाली श्रमी करू लाखों को संख्या मा फरकन खोजे। सरकार ले कामदार युवा को ततकाल उधार गरन नसकदा उनिहर को जीवन जो खीमबा परे। इधर पी नेपाल राश्टर बैंक ले विदेश मा रहे का नेपाली ले पठाउने रेमिटांस बढ़े को जनाये कुशा। नेपाल राश्टर बैंक ले ऑनलाइन तथा क्यू आर कोड प्रणाली तथा डिजिचल कारोबार ले विस्तार गरे कुशा। सुचना प्रविदी को छेत्र मा भरें 2017 साल उस्जाहा प्राध रहे हूँ। न्यूज 24 टेलिवीजन का लागी टीवी जार्नलिस्ट नवराज 40 से को रिपोर्ट।